हेलो दोस्तों, नए वीडियो में स्वागत है। और आज हम लोग बनाने वाले हैं एक नया Animated Overlay जो आप Turnip में यूज़ कर पाओगे और इसे हम लोग कम्प्लीटली बनाने वाले हैं mobile से। तो वीडियो को पूरा देखना, अगर अच्छा लगे तो Like करना और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE का बटन दबाना मत भूलना। Overlay बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग को जाना है काइनमास्टर में और एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। प्रोजेक्ट क्रिएट करने के बाद आपको बैकग्राउंड ऐड करना रहेगा और इस बैकग्राउंड का कलर रखना है ग्रीन, क्योंकि ग्रीन कलर को रिमूव करना ईजी है। तो हम लोग इसको ग्रीन कलर में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम लोग जाएंगे लेयर्स वाले ऑप्शन में और यहाँ पे सारे चीज़ों को लोड करेंगे। मेरे पास इस Overlay का टेम्पलेट ऑलरेडी अवेलेबल है, तो हम लोग पूरा जीरो से नहीं बनाने वाले, इसी टेम्पलेट को यूज़ करेंगे। अगर आपको ये वाला टेम्पलेट चाहिए तो आप मेरे Discord सर्वर से इसको free में डाउनलोड कर सकते हो। मेरा नया Discord सर्वर का लिंक चैनल डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बढ़ते हैं आगे। पहले आपको यहाँ पे टेम्पलेट को लोड करना है और साइज में कर देना है। और वैसे ही जितना भी लेयर में दे रखा हूँ ऑलरेडी, सारे के सारे लेयर्स को आपको यहाँ लोड कर लेना है और साइज में लगा देना है। यह सारा लेयर लग चुका है। अभी हम लोग थ्री डी जो हमारा कैरेक्टर है वो भी ऐड कर लेते हैं। ये भी आपको मिल जाएगा मेरे Discord सर्वर में। इसको ऐड करने के बाद आपको बस क्रोमा की एनेबल कर देना है और इसका जो बैकग्राउंड का ग्रीन स्क्रीन रहता है अपने आप हट जाएगा। फिर आपको इसे ठीक से प्लेस में लगा देना है और जो इसका एक्स्ट्रा रहता है ड्यूरेशन आठ सेकंड के बाद उसको हम लोग क्रॉप आउट कर देंगे। अब क्या करते हैं, अभी हम लोग इसे एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे और चलते हैं फोटो एडिटिंग में, जहाँ से हम लोग अपना चैनल नेम और बाकी डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्चर कर लिया स्क्रीन। अभी आपको फोटो एडिटर ओपन करके इस वाले फ़ोटो को ओपन कर लेना है ताकि हम लोग अपना नेम वगैरह ठीक से लगा पाएँ। चैनल नेम ऐड करने के लिए पहले हम लोग टेक्स्ट वाला ऑप्शन लेंगे और यहाँ पे अपना चैनल नेम लिख लेते हैं। फॉन्ट वगैरह या फिर यहाँ पे मैं जो भी यूज़ कर रहा हूँ, आपको जो भी चाहिए सब कुछ मेरे Discord में आपको मिल जाएगा। इसका फॉन्ट मैं यूज़ करने वाला हूँ एडवोकेट मॉडर्न। ये सिर्फ जो मेन चैनल का नेम है उसके लिए यूज़ होगा, बाकी नीचे जो गेमिंग लिखना है उसके लिए हम लोग यूज़ करने वाले हैं दूसरे वाला फॉन्ट। तो मैं फिर से टेक्स्ट वाले ऑप्शन में जाके गेमिंग ऐड कर लेता हूँ और इसका फॉन्ट हम लोग रखेंगे कलर फॉन्ट ब्लैक। ये डिफ़ॉल्ट में ही रहता है, इसके लिए अलग से पैक डाउनलोड नहीं करना पड़ता। बाकी इसका कलर भी हम लोग को चेंज कर देना है और कलर रख लेना है रेड। अब जहाँ पे लिखा हुआ है चैनल का आधा नेम, वहाँ पे इसको नीचे में ठीक से फिट कर देते हैं। ये ठीक से लग चुका है। अभी हम लोग बाकी आइकॉन्स वगैरह भी आएंगे जो हमारा सोशल मीडिया डिटेल्स है। ये आइकॉन्स भी आपको या तो नेट से डाउनलोड कर सकते हो या फिर सेम Discord सर्वर में हर चीज़ का लिंक आपको दे मिल जाएगा। आपको जो डिटेल्स ऐड करना है वो कर सकते हो। मैं यहाँ पे Instagram और फेसबुक ले रहा हूँ। आइकॉन ऐड हो चुका है। अभी हम लोग इसका टाइटल्स ऐड करेंगे और डिटेल्स डालेंगे।
इसमें हम लोग सेपरेट दो चीज़ डालने वाले हैं, एक जो सिंबल का नाम है और दूसरा उसका आईडी। जो सिंबल का नाम है उसके लिए हम लोग रेड कलर यूज़ करेंगे और जो आईडीज़ है उसके लिए वाइट कलर। तो यहाँ पे मैं Instagram लिख दिया हूँ, सेम चीज़ को डुप्लीकेट कर देना है और फेसबुक लिख देना है। फेसबुक हो जाने के बाद हम लोग डिटेल्स पे जाएंगे और उसके लिए भी थोड़ा सा अलग साइज का फॉन्ट और अलग कलर का यूज़ करेंगे। मेरा Instagram आईडी है I G underscore C H M P P P, जो कि यहाँ पे दिख जाएगा, और फेसबुक आईडी है Champ Gaming. अगर अभी तक मेरे फ्रेंड ऐड नहीं किए हो या फिर Instagram में फॉलो नहीं किए हो तो जाके कर लो, आपको वहाँ भी बहुत सारे डिज़ाइन inspirations मिल जाएंगे। ये रेडी हो जाने के बाद हम लोग को बैकग्राउंड वगैरह हटाना पड़ेगा और बस जो हमारा नेम और बाकी डिटेल्स है उसको रखना है। इसके लिए आपको लेयर वाले ऑप्शन में जाके जो बेस लेयर है और जो ब्लैक वाला लेयर है उसको डिलीट कर देना है और बाकी लेयर्स को सेव कर लेना है। तो हम लोग उसको सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद हम लोग फिर से रिटर्न जाएंगे काइन मास्टर में और इसको वहाँ पे ऐड करके एनिमेशन वगैरह करेंगे। मैं सेव कर लिया हूँ। हमेशा याद रखना कि जब आप सेव करो तो पीएनजी फॉर्मेट में ही सेव करो। अब हम लोग आ चुके हैं वापस काइन मास्टर में। यहाँ से हम लोग अपना लेयर को ऐड कर लेते हैं जो अभी मैं बनाया था। मैं अपना चैनल नेम वाला लेयर को सेपरेट कर दिया हूँ और जो सोशल मीडिया डिटेल्स है उसका लेयर अलग कर दिया हूँ। अभी हम लोग एनिमेशन डालने वाले हैं। जो हमारा सोशल मीडिया डिटेल्स है उसके लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ इन एनिमेशन रहेगा वाइप राइट और ड्यूरेशन रखेंगे डेढ़ सेकेंड, और जो आउट एनिमेशन है उसको कर देंगे वाइप लेफ्ट और ड्यूरेशन सेम डेढ़ सेकेंड। चैनल नेम के लिए हम लोग यूज़ करने वाले हैं in animation slide in duration डेढ़ सेकेंड, और जो आउट एनिमेशन है वो रहेगा स्लाइड लेफ्ट और उसका भी ड्यूरेशन सेम। ड्यूरेशन सेम रहने से सही लगता है और अगर ज़्यादा कम ड्यूरेशन रखोगे तो अच्छा नहीं दिखता, बहुत फास्ट हो जाता है वो। तो आपको मिनिमम ट्राई करना है कि डेढ़ सेकंड तक रखो। कंप्लीट हो चुका। अभी हम लोग एक बार प्ले करके देख लेते हैं कैसा लग रहा है। तो आप देख सकते हो कि जो मेरा कैरेक्टर है प्ले हो रहा है और जो Overlay है बहुत ही औसम लग रहा है। अभी आता है बारी इसको एक्सपोर्ट करने का, फिर हम लोग इसको जीआईएफ में कन्वर्ट करेंगे और आखिरी में फिर जाएंगे Turnip ऐप में। तो आगे आप प्रोसेस ठीक से देखना। पहले आपको इसको अच्छा क्वालिटी में सेव कर लेना है, लेकिन एफपीएस आपको ट्वेल्व रखना है ताकि एनिमेशन ठीक से प्ले हो। सेव करने के बाद क्योंकि काइन मास्टर में डायरेक्टली जीआईएफ में कन्वर्ट नहीं होता, इसीलिए हम लोग यूज़ करने वाले हैं एलाइट मोशन। तो एलाइट मोशन ओपन करके आपको एक नया प्रोजेक्ट बनाना है जिसका साइज रहेगा 1280 बाय 300 पिक्सल्स। अब आपके सामने एक ब्लैंक वाला बैकग्राउंड आएगा। यहाँ पे आपको मीडिया वाले ऑप्शन में जाके अपना जो Overlay है उसको ऐड कर लेना है। लेकिन क्योंकि ये ठीक से साइज में नहीं आता तो हम लोग रिसाइज करेंगे और इसका विड्थ चेंज कर देंगे 1280 में और फिर इसको ड्रैग करके ले आएंगे सही पोजीशन में, ताकि इसको जीआईएफ में पहले कन्वर्ट करें और फिर इसका ग्रीन स्क्रीन रिमूव करें। तो आपको उसको ठीक से पोजीशन कर लेना है जैसे मैं कर रहा हूँ यहाँ पे। जब ये पोजीशन हो जाए तो फिर आपको इसको एक्सपोर्ट करना है जीआईएफ फॉर्म में।
तो बस एक्सपोर्ट ऑप्शन में जाओ, आपको सेकंड में मिल जाएगा जी I F, उस पर क्लिक करके सेव कर दो तो ये एक्सपोर्ट अपने आप हो जाएगा। एक्सपोर्ट होने के बाद एक सेव ऑप्शन आता है, तो आपको बस सेव में क्लिक करना है और ये डाउनलोड हो जाता है। अभी हमारा जी I F तो बन चुका है, लेकिन ग्रीन स्क्रीन हटाना बाकी है। ग्रीन स्क्रीन रिमूव करने के लिए हम लोग जाएंगे अपने क्रोम ब्राउज़र पे और वहाँ सर्च करेंगे ऑनलाइन इमेज एडिटर। जैसे कैपविंग है वैसे ही सेम ऑनलाइन इमेज एडिटर है जो free में ग्रीन स्क्रीन रिमूव करने में हेल्प करता है। अगर आप कैपविंग से ट्राई कर रहे हो तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप ना करो, क्योंकि उसका फीचर्स बदल चुका। इसमें आने के बाद आपको अपना प्रोजेक्ट ओपन कर लेना है अपलोड इमेज में जाके, जिससे हल्का सा देर में और एक नया विंडो आएगा जहाँ पे आपका Overlay शो करेगा। इस वाले विंडो में आपको जाना है एडवांस वाला ऑप्शन और फिर चूज़ करना है ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी लेने से आपको तीन ऑप्शन आएगा। पहला मिडल वाला ऑप्शन से हम लोग करेंगे रिप्लेस सिलेक्टेड कलर और फर्स्ट फैक्टर को कर देंगे थर्टी परसेंट। इसके बाद जो ग्रीन कलर है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। ग्रीन कलर पे क्लिक करते ही थोड़ा सा ये लोड लेगा और कुछ देर लोड लेने के बाद इसका ग्रीन स्क्रीन रिमूव होके आपके सामने एक बहुत ही अच्छा Overlay जो आप ट्रेंडिंग में डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो आ जाएगा। इसको भी हम लोग सेव कर लेते हैं, फिर मैं आपको ट्रेंडिंग में से ऐड करके भी दिखाऊंगा। Overlay डाउनलोड हो चुका है, अभी ऐड करके दिखाता हूँ आपको। अपलोड कस्टमर Overlay में जाना है और फिर जो हमने अभी भी डाउनलोड किया था उसको यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। ये रहा मेरा Overlay. जैसे कि आपको दिखेगा यहाँ पे कोई भी ग्रीन स्क्रीन या फिर कोई भी लाइंस नहीं आ रहा और ये क्लियरली दिख रहा है, विजिबल है। एनिमेशन भी सही से प्ले हो रहा है, कोई भी इसमें ग्लिच नहीं है। तो इस तरीके से आप अपने लिए एक सुंदर सा Animated Overlay बना सकते हो और ट्रेंडिंग में यूज़ कर सकते हो। अगर आपको पेड Overlay बनाना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं Discord में या फिर Instagram में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।